नमस्कार दोस्तों तो स्वागत है आपका अपने यूटोब चैनल पर और आज के आमारा ट्रॉपिक है विर्वास योर 50 mg टैपलेट पर तो दोस्तों आज के आमारी वीडियो में विर्वास योर 50 mg टैपलेट के बारे में जानकाई दी जाए कि जैसे कि इसके यूजिस के सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो कर दीजिए लाइक क्योंकि दोस्तों हमेशा में चलना पर मेडिसियां समंदित नहीं नहीं यानकाई लेके आता हूं चलिए देरन्दा करते हुए वीडियो करते शुरू दोस्तों विर्वास योर 50 mg जैपलेट जिसके अमर्प की हैं जिसके मर्प 148 रूपीज और यह एलकम कंपोरियो दर बनाया गया है जिसमें कंपोर्शन के रूप में विर्वा रेस्टम 50 mg देया गया है चलिए बात करते हैं यूजर्स के बारे में तो विर्वास 50 mg जैपलेट एपलेपसी में दोरे फिट्स के एलाज के लिए इस्त कर सकते हैं दोस्तों जब तक आप इसे लेना जारी रखते हैं तब तक ये दोरे को रोकने में सायक है एल्प करती हैं मज़द करती हैं विर्वास 50 mg टैपलेट हमारे ब्रेंड में आसामान्य एलक्टिक गतिविदी को सद्मित करता हैं आप इसे निवे रूप से खाने के सा या बीना खाये ले सकते हैं लेकिन सबसे अधिक लाप राप्त करने के लिए इसे नियमित रूप से एकी समय पर लेने की कोशिस करें डोज और कितनी बार आपको इसे लेने की ज़रूय थे ये अपने डॉक्टर क्यान सार निधालित के जाता हैं ताकि आपको अपने दोरे को नियतित करने के लिए सही मात्रा मिल सके इसे दिये दिये बड़ा भी सकते हैं आम तोर पर लंबी अधी के इलाज के रूप में इसकी सला दी जाती हैं अगर आपको बैसर मेसित होने लगा है तब भी डॉक्टर के सला अनुसार इसका सेवन जाए लगना चाहिए अगर आ आपको और अधिक खराब दौरे आ सकते हैं दियो जब तब डॉक्टर ना कहिए इस दवा का सेवन बंद करने का तब तक इस दवा का उपयोग करना अपनी मर्जी के अउसार बंदना करे क्योंकि दवा अचानक बंद करने से आपके द्वारे की स्तथी और भी घंबिर हो सक सकती है और भी बिगड्र सकती हैं इनमें से अधिका साज़िटी के लिए किसी भी स किया वस्यचींज नहीं पड़ती है लेकिन दोस्तों इनमें से कुछा गंबिर हो सकते हैं इस दवास इस दवास से इलाज कराने वाले कुष लोकों को खुढ़को नक्शानया मालने की वि हुआ इसे लेने से पहले अगर आपको लिवर कितने समिद्र को समझ्या या फिर डिप्रेशन या अत्रत्या करकर Entre आते हैं और हें आप घर्वत्य गरलत करता रहे है या इस्तना करता रहे तो आपको अपने डॉक्टर इसके बारे में बताना चाहिए सो माताओ को स्वाको लीने से पड़ एक पर आपने डॉक्टर से जरूर विशार्ले विशार इम्मस बताँते zit Jen स्करम आप व्यावार चक्करा आना या फिस्टी या दवा खाने के बाना आने वाली इसके किसी भी साइड इंफेक्ट कि उने पर अपनों डॉक्टर से एक बाद धरुस अला ले अलिए तो दोस्तों आज जानकार के साथ तब तक के लिए मुझे इशार दीजी गुरुबबाइग